हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने education channel MAITREY EDUCATION HUB पे। हमने पिछले lecture में some set of animal species के बारे में पढ़ाई की थी। आज हम next set of animal species के बारे में जानेंगे, जिसमें जो सबसे पहला है वो Asiatic Lion है। Asiatic Lion जो है उनकी जो IUCN status है वो इंडेंजर्ड है और ये डब्ल्यू पी ए यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 1 में प्रोटेक्टेड है, यानी कि इनकी भी प्रोटेक्शन लेवल जो टाइगर की प्रोटेक्शन लेवल है उनके ही बराबर है। ये CITES के अपेंडिक्स 1 में प्रोटेक्टेड हैं, यानी कि एक इस तरह से समझा जाए कि Asiatic Lion जो है वो हाईली प्रोटेक्टेड है। करेक्टरिस्टिक की बात की जाए तो ये अफ्रीकन लायन से थोड़े स्मॉलर होते हैं, they are slightly smaller than African lions. Normally जो मेल्स होते हैं वो हैवियर होते हैं फीमेल के कंपैरिजन में। इनकी जो हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर लें तो ये एक समय पर जो ईस्ट में वेस्ट बंगाल में डिस्ट्रीब्यूटेड थे और मध्य प्रदेश में रेवा में ये डिस्ट्रीब्यूटेड थे, लेकिन एट प्रेजेंट हैबिटेट लॉस के कारण और अन्य कारणों के कारण ये क्या हैं, एट प्रेजेंट सिर्फ और सिर्फ गिर नेशनल पार्क में ही पाए जा रहे हैं, Gir national park and associated wildlife sanctuaries, ठीक है। और ये जो Asiatic Lion है ये मेनली इनका जो हैबिटेट है उसके बारे में अगर हम बात करें तो ये ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट इनका हैबिटेट है, जो कि स्क्रबलैंड, ग्रासी स्क्रबलैंड है, और जो गुजरात के जो है साउथ वेस्टर्न पार्ट में ये इनका हैबिटेट है और वहीं पर सिर्फ ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट है Gharial. Gharial के बारे में बात करें तो इनकी जो IUCN status है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, यहाँ आप देख सकते हैं। डब्ल्यू पी ए 1972 में ये भी शेड्यूल 1 में प्रोटेक्टेड है, यानी कि सेम लेवल ऑफ प्रोटेक्शन है Asiatic Lion का जो लेवल ऑफ प्रोटेक्शन है। यहाँ पर इनकी करैक्टरिस्टिक के बारे में बात करें तो इनका जो नेम जो Gharial है वो इनके जो नोब है उस पर एक घड़ा टाइप का है ना, आप देखते होंगे कि ब्लजिंग है, उसके कारण इनका नाम जो है Gharial पड़ा, घड़ा के माफिक दिखता है वो, ठीक है। लार्जली ये पिसीवोरस है। पिसीवोरस कहने का मतलब क्या है कि मछली ये खाते हैं, ठीक है, और ये डायरेक्टली यंग वंस को जन्म ना देकर अंडे देते हैं, ठीक है। ये Gharial, इनकी हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं तो ये both deep fast flowing river या फिर स्टील वाटर दोनों में ये रह सकते हैं। Historically gharial were found in the river system of India, Pakistan, Bangladesh, southern part of the Bhutan and Nepal. यहाँ यहाँ ये हिस्टोरिकली पाए जाते थे, लेकिन अभी जो है ये सिर्फ और सिर्फ इंडिया और नेपाल में पाए जा रहे हैं, ठीक है। अब इंडिया में भी कहाँ कहाँ कौन कौन से रिवर सिस्टम में ये पाए जाते हैं तो आप ये देखें कि यूपी में ये गंगा रिवर में, एमपी में सोन नदी, ठीक है, रामगंगा रिवर उत्तराखंड में है, इस पर क्वेश्चन भी पूछा गया है UPSC से।
गंडक रिवर बिहार में है, वहाँ ये पाए जाते हैं। चंबल रिवर जो कि यूपी, एमपी और राजस्थान में आपको देखने को मिलता है चंबल रिवर, उसमें ये Gharial पाए जाते हैं। ये भी UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आप देख सकते हैं। और महानदी जो उड़ीसा में है वहाँ ये पाए जाते हैं। तो ये आपने Gharial के बारे में देखा। नेक्स्ट है Golden Mahseer. Golden Mahseer IUCN status इनका इंडेंजर्ड है। कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करें तो ये जो मशीर जो शब्द है ये माही का मतलब होता है फिश, ठीक है, माही, ठीक है, धोनी को भी माही कहा जाता है। तो माही का मतलब फिश से है और जो शेर है यानी कि टाइगर से है, यानी कि these are the tiger among the fishes. ये बहुत ब्रेव होती हैं, यानी generally breed during the floods और golden on the dorsal side and the fins are reddish yellow, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, Golden Mahseer कहा जाता है, क्योंकि इनकी जो डोर्सल जो साइड है वो गोल्डन कलर की होती है और जो इनके फिन्स हैं वो रेडिश येलो की कलर की होती हैं। इनकी हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो ये फास्ट मूविंग वाटर में रहते हैं और ये जो हीली स्ट्रीम्स हैं वहाँ पर ये पाए जाते हैं। Can be found temperature between, जो टेम्परेचर ये अपने बॉडी को रेगुलेट कर सकते हैं जिस टेम्परेचर में, वो है 5 डिग्री सेल्सियस से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस तक के टेम्परेचर को ये झेल सकती हैं। हिमालयन फुट हिल्स में आपको देखने को मिलेगा ये, इंडस रिवर में, गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्रा रिवर बेसिन में आपको Golden Mahseer पाए जाते हैं। Can also be found down south in the Balamoor Kaveri river, south में बेलामोर, कावेरी रिवर, ताम्रपर्णी रिवर और जो कोशी रिवर है, इन सब में ये Golden Mahseer पाए जाते हैं। नेक्स्ट है Brow-antlered deer sangai, ठीक है, इसको sangai भी बोलते हैं या ब्रो एंटलर्ड डियर भी बोलते हैं। इनकी जो IUCN status है वो इंडेंजर्ड है, ये भी हाईली प्रोटेक्टेड है, यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 1 में ये प्रोटेक्टेड हैं। ये जो है स्टेट एनिमल है, कौन से स्टेट का, वो है मणिपुर। ये बहुत ही खास एक एनिमल होता है, बहुत ही खास कैरेक्टरिस्टिक होता है। आपको भी देखकर बड़ा ही आश्चर्य लगेगा कि ये कितना खूबसूरत है, ठीक है। इस पर UPSC prelims में पिछले प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछ चुकी है और आगे भी पूछने की पूरी संभावना है। कैरेक्टरिस्टिक की बात की जाए तो sangai जो है एक मीडियम साइज की डियर की प्रजाति है विद यूनिक डिस्टिंक्ट एंटलर्स। जो एंटलर्स की बात करें, जो सींग होते हैं उसको एंटलर्स बोलते हैं, ठीक है। एंटलर्स इनकी यूनिक किस, किस वजह से होती है, तो ये देखिए कि ये एंटलर्स है ना, इनके कुछ कुछ ऐसे पार्ट्स निकले होते हैं इस तरह से, ठीक है, इस तरह से ऐसे होते हैं। तो ये जो पार्ट है यहाँ पे जो स्टार्टिंग में हो है उसी को बोलते हैं ब्रोटाइन। ये जो ब्रोटाइन है ये काफ़ी लंबा होता है किसमें, sangai डियर में, ठीक है। तो ये एक यूनिक करेक्टर है इनका। हैबिटेट एंड डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो found in the Keibul Lamjao national park जो मणिपुर में है, ठीक है। किबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो है ये इनके लिए sangai डियर के लिए फेमस है। It is highly largely seen over the floating biomass. वहाँ पर एक फ्लोटिंग बायोमास है, कुछ ये बायोमास आपको वहाँ पे फ्लोटिंग बायोमास दिखने को मिलेंगे कि जो फ्लोट करते हैं वहाँ के लेक में। लोकतक लेक है वहाँ पर, लोकतक लेक आपको पता होगा, रामसर साइट्स में हमने आपको पढ़ाया था लोकतक लेक के बारे में। तो ये जो वेजिटेशन है ये फ्लोटिंग वेजिटेशन है और उन पर ये कूद कूद कर ऐसे चलती हैं तो बड़ा ही अच्छा दिखता है, ठीक है। उसी को वो जो बायोमास है उसको फुमडी भी बोला जाता है। ये देखिए इसको फुमडी बोला जाता है, ये जो फ्लोटिंग वेजिटेशन है। तो, तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा यूनिक है, आपको UPSC में बार-बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है Indian pangolin, ठीक है। इनकी जो IUCN status है वो इंडेंजर्ड है। पैंगोलिन बहुत ज़्यादा न्यूज में रहा है पिछले दो सालों में, लेकिन UPSC ने अभी तक इससे क्वेश्चन पूछा नहीं है, तो हो सकता है कि इस बार क्वेश्चन पूछ सके। ये जो प्रोटेक्टेड हैं ये भी स्केड्यूल वन में, किसके, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के स्केड्यूल वन में प्रोटेक्टेड हैं। इनकी करैक्टरिस्टिक के बारे में बात की जाए तो जो एट स्पेसीज है, है ना, किसकी, पेंगोलिन की, उसमें Indian pangolin और जो चाइनीज पेंगोलिन है वो इंडिया में पाई जाती है। सिर्फ दो स्पीसीज यानी कि Indian pangolin and Chinese pangolin वो इंडिया में पाई जाती है। Indian pangolin जो है वो लार्ज एंट ईटर्स होते हैं। इनकी जो हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये जो है वो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में आपको देखने को मिलेंगे, ग्रासलैंड्स है ना, open land, tropical forest, grasslands. और जो इनकी जो हैबिटेट है वो बहुत ज़्यादा डिग्रेडेड हो रही है, इनके कारण इनको थ्रेट है, ठीक है। जो Indian pangolin है ये widely distributed in India except arid region. India में हर जगह ये फैला हुआ है, हर जगह ये पाया जाता है, सिर्फ एक्सेप्शन क्या है, arid region, high Himalayas and north east. इन, इन जगहों को छोड़ाकर, इन रीजन्स को छोड़ाकर बाकी थ्रू आउट इंडिया ये पाए जाते हैं। तो ये एक्सेप्शन याद रखें कि एरिड रीजन में, हिमालयाज में और नॉर्थ ईस्ट में ये नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट है it can be found at elevation up to 2500 metre, 2500 metre की ऊंचाई तक ये पाया जा सकता है। The species also occur in the Bangladesh, Pakistan, Nepal and Sri Lanka. ये अभी न्यूज़ में था, आपको पता होगा कि ये एक थोड़ा सा न्यूज़ में आया था और ये नोएडा की खबर थी कि वहाँ पर एक पेंगोलिन देखने को मिला है जिसको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के आदेश के अनुसार तुरंत रिकवर कर लिया गया। हो सकता है कि कोई इलीगल ट्रेड करके ले जा रहा हो और अंधेरे में वो गिर गया हो, ठीक है। तो ये एक बार न्यूज़ में आया था, अभी इसी साल न्यूज़ में आया था, इसलिए मैंने इसको अच्छे से कवर कर लिया। पेंगोलिन, पेंगोलिन का मेन थ्रेट क्या है कि इनकी जो बॉडीज पर स्केल्स होते हैं, इन स्केल्स के लिए इनको मारा जाता है। ये स्केल्स की ऐसी धारणा है चाइना में कि इनका मेडिसिन पर्पस के लिए यूज किया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट है black necked crane. Black necked crane IUCN status इनका इंडेंजर्ड है। ये भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के स्केड्यूल 1 में प्रोटेक्टेड है। इनकी करेक्टरिस्टिक की बात की जाए तो both sexes are almost of the same size, ठीक है, but male is slightly bigger. मैंने बोला था आपको कि नेचर का पता नहीं, ये नेचर है और नेचर में आपको जो भी स्पीसीज, ज़्यादातर स्पीसीज, मोस्टली स्पीसीज में आपको देखने को मिलेगा कि मेल अगर सेम साइज का भी है फिर भी स्लाइटली थोड़ा ना थोड़ा वो हैवियर या बड़ा होगा। The upper long neck, head, primary and secondary slightly feathers and the tails are completely black, ठीक है। तो जो इसका अपर लॉन्ग नेक है, हेड है, primary and secondary flight feathers जो हैं, फ्लाइट फीदर्स और टेल है, ये कम्प्लीटली ब्लैक होते हैं, इसलिए इसका नाम है Black necked crane. नेक क्या है इनका, ब्लैक है, और बाकी भी हेड, प्राइमरी एंड सेकेंडरी जो फ्लाइट फीदर्स हैं एंड टेल है वो भी कम्प्लीटली ब्लैक होता है। हैबिटेट एंड डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो high altitude wetlands in Tibetan plateau, the species is found in India, China and Bhutan, यहाँ यहाँ ये पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है smooth coated otter, ठीक है, ये भी न्यूज में रहा है काफ़ी, ये पिछले दो साल से 2019 से लगातार ये न्यूज़ में है। IUCN status वल्नरेबल है। करेक्टरिस्टिक की बात की जाए तो ये बहुत ज़्यादा स्मूथ स्लिकी होते हैं, ठीक है। ये फिश ईटर होते हैं, यानी कि मछलियाँ मछलियाँ इनकी भोजन है। मेल्स आर पोलीगेमस। पोलीगेमस कहने का मतलब है कि एक मेल कई एक फीमेल से संबंध बनाता है, संबंध स्थापित करता है। हैबिटेट एंड डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो ये जो ऑटर हैं, जो smooth coated otter हैं, ये थ्रू आउट इंडिया पाया जाता है, from Himalayas to South India, ठीक है। Found in areas where fresh water is plentiful, ठीक है, कि जहाँ पर फ्रेश वाटर ज़्यादा होता है वहीं पर पाया जाता है, यानी कि एक तरह से बोल सकते हैं कि ये फ्रेश वाटर के लिए एक indicator species भी की तरह काम करता है। और कहाँ कहाँ पाए जाते हैं तो ये wetlands, rivers, lakes, rice paddies ground में ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट है Great Indian Bustard, काफ़ी न्यूज़ में रहा है और ये भी पिछले दो साल से काफ़ी न्यूज़ में रहा है और रहता है आगे भी, क्योंकि एक सुप्रीम कोर्ट का भी न्यूज़ आया था कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार ये बात की गई कि इनकी अभी कितनी कितनी तादाद है ये सुप्रीम कोर्ट को बताया जाए, और वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने संज्ञान लेते हुए ये आदेश जारी किया गया कि उस जगह से जो भी रिलेटेड जहाँ पे इनकी हैबिटेट है वहाँ से जो केबल वायर्स गए हैं उनको हटाया जाए। वैसा क्यों किया अभी आप देख लेंगे, जो अभी हमने जो नोट्स बनाया है उसमें हमने मेंशन किया गया। तो जो Great Indian Bustard हैं इनको जी आई बी आप बोल सकते हैं स्मॉल में, और IUCN status इनका क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये भी किस में प्रोटेक्टेड हैं तो ये wild life protection act 1972 schedule 1 में प्रोटेक्टेड है। साइट्स के अपेंडिक्स 1 में ये लिस्टेड है।
करेक्टरिस्टिक इनकी क्या है, तो black crown on the forehead, इनकी फोरहेड पर ब्लैक क्राउन बना होता है, ये इनकी पहचान भी है। Great Indian Bustard जो हैं वो लार्जली लार्जेस्ट हैं, इनकी जो फोर सब स्पीसीज में सबसे लार्जेस्ट हैं Great Indian Bustard. और बाकी को जो तीन सब स्पीसीज है कौन कौन से हैं, मैक्विन्स बस्टर्ड, लेसर फ्लोरिकॉन और बंगाल फ्लोरिकॉन, ये तीन और जो सब स्पीसीज हैं किनके, Great Indian Bustard के। Great Indian Bustard जो है हिस्टोरिकल, जो हिस्टोरिक रेंज की बात की जाए तो included much of the Indian subcontinent, but अभी के जो प्रेजेंट हैं वो श्रंकेन हो गए हैं, संकुचित हो गए हैं, सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट ही बचे हैं, ठीक है। और it is among the heaviest bird with flight, ये आपको ध्यान में रखने की बात है कि ये हैवीएस्ट बर्ड है जो कि फ्लाई करते हैं, और यही इनकी एक तरह से डिसएडवांटेज भी बन रहा है, जिसके कारण इनकी तादाद बहुत कम हो रही है। क्योंकि केबल वायर्स जो होते हैं, जो भी इलेक्ट्रिकल वायर्स जो लगे हुए हैं, ठीक है, अब ये जब फ्लाई करते हैं तो इनकी जो फोरसाइट जो होती है वो बहुत कमज़ोर होती है। आप यहाँ देखें, ठीक है, आप आगे भी पढ़िएगा कि ये फोरसाइट जो है इनकी कमज़ोर होती है। जब तक ये इसके नज़दीक पहुँचते हैं तब तब तक इनको ये दिखाई नहीं देता। जब तक नज़दीक पहुँचते हैं, जब इनको दिखाई देता है, ये इतनी ज़्यादा हैवी होते हैं कि ये मैनूवर नहीं कर सकते हैं और टर्न नहीं ले सकते हैं, तो ये जाकर इलेक्ट्रिकल वायर से ये टकरा जाते हैं और इनकी मौत हो जाती है। सिर्फ इलेक्ट्रिकल वायर्स ही इनके मतलब कि ऐसी सिचुएशन के लिए जिम्मेदार नहीं है, साथ साथ जो विंडमिल्स लगाए जा रहे हैं, विंडमिल्स ही भी इनकी जो तादाद कम होने के लिए जिम्मेदार है, क्योंकि विंडमिल्स के कारण भी ये उनसे टकरा जाते हैं और इनकी मौत हो जाती है, ठीक है। Great Indian bustard prefer grassland as their habitat. Next है they feed on the insects, lizards, grass seeds, ठीक है। Great Indian bustard are covered considered the flagship bird species for the grassland. कि अब हमने बताया कि ग्रासलैंड में रहते हैं, वहाँ के लिए फ्लैगशिप ये एक स्पेसिस है, वहाँ के लिए ये indicator species है जो कि वहाँ की ग्रासलैंड इकोसिस्टम के हेल्थ को इंडिकेट करता है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और पाकिस्तान। ये जो राजस्थान का ये क्या है, ये स्टेट बर्ड भी है Great Indian Bustard, ये आप याद रखें। थ्रेट क्या क्या है, अभी हमने बताया कि ओवरहेड ट्रांसमिशन पावर, ये आप गो थ्रू कर लीजिए, अभी हमने आपको बताया। और जो कच्छ एरिया में है, थार डेजर्ट में, वहाँ पे विंडमिल्स भी इनके थ्रेट के कारण है। कंजर्वेशन मेजर्स उठाए गए हैं, जैसे कि in 2015 the central government launch the Great Indian Bustard species recovery programme. Under the programme the जो wild life institute of India है और जो राजस्थान जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, ये दोनों मिलकर ये कंजर्वेशन का एफर्ट कर रही है।
ब्रीडिंग सेंटर्स जो हैं ये बनाए गए हैं वेयर जो Great Indian Bustard एग जो है वो हार्वेस्ट किया जाता है आर्टिफिशियली और साइंटिफिक रूप से, ठीक है। तो ये कंट्रोल इनकी जो मतलब कि पॉपुलेशन ग्रोथ की ये मेजर्स उठाए जा रहे हैं 2015 से। नेक्स्ट है Musk deer. Musk deer के हिंदी में से बोलेंगे कस्तूरी मृग। ये कबीर का दोहा है कि कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे बन माही, घटी घटी व्यापत राम है दुनिया देखत नाही। यानी कि कहने का मतलब है कबीर ये बोलते हैं कि जो कस्तूरी जो होता है वो मेल जो डियर है, जो मेल कस्तूरी मृग है, उसके नाभि में होता है और ये इतनी ज़्यादा सुगंधित होती है कि इसके सुगंध के खोज में जो मृग है वो पूरे वन को छान मारता है, लेकिन उसे वो नहीं मिलता है क्योंकि वो तो उसके नाभि में है। इसी तरह से बोलते हैं कबीर कि भगवान तो हर जगह हैं, लेकिन लोग उन्हें मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, अलग अलग जो वर्शिप प्लेसेस हैं या फिर हर एक दुनिया के हर एक कोनों में ढूंढते हैं, लेकिन भगवान उन्हें नहीं मिलते हैं। भगवान तो हर जगह अवेलेबल है, हमारे भीतर अवेलेबल है, ये कबीरदास जी बोलते हैं। वैसे ये दोहा का पार्ट है, मुझे ये दोहा याद आ गया Musk deer के नाम से। इनकी जो IUCN status है वो इंडेंजर्ड है। डब्ल्यू पी ए जो 1972 के ये शेड्यूल वन में प्रोटेक्टेड है, यानी कि ये हाईली प्रोटेक्टेड हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत। हैबिटेट इनका high alpine region of the Himalaya, Himalayas में पाए जाते हैं and elevation range of 2500 to 5000 metre की ऊंचाई पर ये पाए जाते हैं। कैरेक्टरिस्टिक इनका musk deer is carried by the musk is carried by musk हमने आगे बताया कि एक तरह से ये बहुत ही सुगंधित सबस्टांस होता है और उसके कारण ही इनकी पोचिंग की जाती है, इनकी हंटिंग की जाती है, क्योंकि वो जो कस्तूरी जो है ना वो यूज होता है आपके जो मेन जो सुगंधित पदार्थ बनाने के लिए या फिर बहुत सारे शराब में यूज होता है उसको बना प्रिपेयर करने में। इसके कारण इनकी बहुत ज़्यादा हंटिंग की जा रही है। तो ये बाकी की चीज़ें हमने आपको बता दिया है, ठीक है, ये आप याद रखें। एक यहाँ पर पॉइंट है कि इन इंडिया ये केदारनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ये पाए जाते हैं, वहाँ पर ये कंजर्व कंजर्व्ड हैं। स्टेट एनिमल ये किसका है? वो उत्तराखंड का ये स्टेट एनिमल है, ठीक है। नेक्स्ट स्पीसीज है Red Panda. Red Panda भी काफ़ी न्यूज में रहता है। IUCN status इनका इंडेंजर्ड है। इसके जो हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन की मेन बात की जाए तो ये नेपाल, भूटान और चाइना में ये पाए जाते हैं। इंडिया में इनकी दोनों स्पीसीज पाई जाती है, यानी कि हिमालयन और चाइनीज स्पीसीज दोनों पाई जाती है। इनकी जो हैबिटेट है वो टेम्परेट फॉरेस्ट है। नेक्स्ट क्या है, एशियाटिक वाइल्ड लाइफ एस, या इनको ऑरेंजर भी बोलते हैं। ये भी प्रीवियस ईयर में UPSC में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिएगा तो वहाँ आपको किसी न किसी ऑप्शन में ये दिख, दिख जाएगा। ऑरेंजर यानी कि Asiatic wild life wild ass. IUCN status इनका नियर थ्रेटेंड है, सॉरी नियर थ्रेटेंड मतलब नो, यहाँ पे नॉट थ्रेटेंड, ठीक है। और जो large, larger than African wild ass, इनकी जो लंबाई है वो अफ्रीकन वाइल्ड एस से बड़ा होता है ये। नेक्स्ट है snow leopard. Snow leopard IUCN status इनका वल्नरेबल है। हैबिटेट इनका cold high mountains. Distribution India, Nepal, China, Bhutan, Afghanistan, Pakistan, Russia और मंगोलिया, इन कंट्रीज में ये इनकी डिस्ट्रीब्यूशन, ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, इनकी पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूटेड है। नेक्स्ट है लेदर बैक टर्टल, ठीक है। इनके जो शेल, जो आप जानते हैं कि जो टर्टल्स होते हैं उनके ऐसे सेल्स बने होते हैं, इसके अंदर ये छिप जाते हैं, ठीक है। तो इनकी जो शेल है ये लेदर की, लेदर की तरह दिखाई देता है, इसलिए इनको बोला जाता है लेदर बैक्ड टर्टल। इनकी IUCN status वल्नरेबल है। हैबिटेट इनका ओशियन है। Named after their shell, leather like shell जो है उसके कारण ये लेदर बैक टर्टल कहे जाते हैं। They are the largest sea turtle, ये याद रखें ये सबसे लार्जेस्ट सी टर्टल है species and also the most migratory, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह ये ट्रेवल करते रहता है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो ये ग्लोबली डिस्ट्रीब्यूटेड है। दे कंज्यूम जेलीफिश, जेलीफिश इनके भोजन है। थ्रेट, हैबिटेट लॉस, प्लास्टिक्स है ना, माइक्रोबिट प्लास्टिक के बारे में मैंने आपको बताया था जिससे बहुत ज़्यादा एक्वेटिक एनिमल्स को थ्रेट है। इलीगली ट्रेड, इलीगल जो ट्रेड है ये भी इनका थ्रेट है। नेक्स्ट है Swamp deer और Barasingha. इस पर 2020 में prelims 2020 UPSC prelims 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था। अगर आप वो क्वेश्चन देखा होगा आपको तो पता चल जाएगा। वैसे यहाँ पर भी हम वो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Swamp deer यानी Barasingha IUCN status vulnerable है। स्टेट एनिमल किसका, एमपी का ये स्टेट एनिमल है। रिवाइवल कंजर्वेशन जो साइट है कान्हा नेशनल पार्क, और उसे हम लोग बोलते हैं Kanha national park tiger reserve भी बोलते हैं। It is on the Mecca, ये जो Kanha national park tiger reserve है उनका जो, उसका जो लोकेशन है वो कहाँ है, Maikal range of Satpura hills, ठीक है। The Indian swamp deer is endemic to K N P T R, यानी Kanha national park tiger reserve में ये endemic है, सिर्फ और सिर्फ यहीं पाए जाते हैं। कौन? The Indian swamp deer, ठीक है, यानी कि Indian barasingha. Already extinct in Pakistan and Bangladesh से ये एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं।
There are three sub species of the swamp deer. कौन कौन से हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में? तो सबसे पहला है कि द वेस्टर्न Swamp deer. जो वेस्टर्न Swamp deer है वो कहाँ पाए जाते हैं? नेपाल में। और इनकी जो एडेप्टेशन क्या है, तो ये स्वैम्पी जो एरिया है वहाँ पर ये पाए जाते हैं, ठीक है, इनकी हैबिटेट है वो। साउदर्न Swamp deer ये जो central and the north India में ये पाए जाते हैं और ये इनकी जो एडेप्टेशन क्या है, इनकी जो हैबिटेट है adapted to the hard ground, has hard hoofs, ठीक है, ये हार्ड ग्राउंड में पाए जाते हैं। ईस्टर्न Swamp deer ये काजीरंगा और दुधवा नेशनल पार्क जो कि असम में है वहाँ पे ये पाए जाते हैं, एडेप्टेड टू स्वैम्पी एरियाज। तो ये जो दोनों हैं, ये और ये, ठीक है, जो फर्स्ट एंड द थर्ड है ये स्वैम्पी एरियाज में पाए जाते हैं, लेकिन जो साउदर्न Swamp deer है वो हार्ड ग्राउंड पर स्ट्राइव करते हैं, हाई हार्ड ग्राउंड में पाए जाते हैं। तो ये देखिए इसी से रिलेटेड क्वेश्चन 2020 prelims में पूछा था। देखिए, which one of the following protected areas is well known for the conservation of sub species of Indian swamp deer Barasingha that thrives well in the hard ground. देखा आपने कि ये हार्ड ग्राउंड की ये बात की जा रही है, एंड एक्सक्लूसिवली ग्रेमीवोरस, यानी कि ये किसकी बात कर रहा है, तो ये आपके ये साउदर्न Swamp deer जो कि आप यहाँ देखिए कि कान्हा नेशनल पार्क में ये endemic हैं, तो उसी की बात की जा रही है। तो ये जो ए ऑप्शन है कान्हा नेशनल पार्क, वो सही ऑप्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी 2020 prelims से क्वेश्चन पूछा गया है और अभी हमने जो Musk deer की बात की जाए की, की गई तो उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है। Which of the following are the most likely places to find the musk deer in the natural habitat? उनके नेचुरल हैबिटेट में ये कहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है, most likely to be find. तो अभी आपको मैंने बताया इनकी करेक्टरिस्टिक कि ये काफ़ी एलिवेशन पर और हिमालयन रीजन में ये पाए जाते हैं। तो आप यहाँ पर ऑप्शन देखें कि पहला ऑप्शन दिया हुआ आस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अभी हमने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क जो नेमली जो नेशनल पार्क है उसके बारे में हमने अभी डिस्कस नहीं किया है, फिर भी आप इनके करेक्टरिस्टिक्स से कुछ ना कुछ आइडिया आप लगा सकते हैं। नेक्स्ट है गंगोत्री नेशनल पार्क, थर्ड है किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और फोर्थ है मानस नेशनल पार्क। आपको पता होगा मानस नेशनल पार्क असम में है, ठीक है, और इसीलिए वो क्या है कि वहाँ पर आप स्नोफॉल वगैरह आप देखते हैं कि नहीं पाया जाता है, ठीक है, तो इसलिए वो Musk deer का वो करेक्टरिस्टिक नहीं है। ये स्नो स्नोफॉल एरिया में पाए जाते हैं, हिमालयन रेंज में पाया जाता है, तो वहाँ पर ये पाया नहीं जाएगा मास मानस नेशनल पार्क में, वहाँ पर कोई हिमालय रेंज नहीं है। तो अगर फोर्थ रॉन्ग हो जाता है तो सी एंड डी ये ऑप्शन तो ऐसे ही ये रॉन्ग हो जाता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हम देखते हैं कि बी और ए में कौन सा सही हो सकता है। तो आस्कोट नेस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको पता होगा कि ये हिली एरियाज में ये है, और ये जो गंगोत्री नेशनल पार्क है ये भी आपको उत्तराखंड वगैरह में पाया जाएगा, ठीक है। तो आपको पता है कि ये Musk deer हमने क्या बताया था कि उत्तराखंड का ये है स्टेट एनिमल, तो इससे आप ये ऑप्शन पर पहुंच सकते हैं, ठीक है। वैसे इसके बारे में हम लोग जो नेशनल पार्क है उसके जब वो lecture होगा तो उसमें डिटेल से हम इसको कवर करेंगे। तो जो राइट ऑप्शन था वो है ए वन एंड टू। नेक्स्ट है Iberian lyrnx, ये भी अभी The hindu में न्यूज़ में था। ये IUCN status इनका इंडेंजर्ड है, endemic to Portuguese and Spain, ठीक है। स्पीसीज ऑफ कैट है, ये कैट की स्पीसीज है। मेन फूड इनका रैबिट है और थ्रेट इनके hand hunting, habitat loss, less number of rabbits, उनके कारण इनकी जो तादाद है वो कम हो रही है। हमने आपको जो कंसेप्चुअल lectures हैं, lecture वन टू थ्री फोर, तो इन सब lectures को आप जाकर देखें, वहाँ पे हमने बताया था कि जो स्पेसीज सिर्फ और सिर्फ इससे ही कम नहीं होती उनकी तादाद कि उनकी हैबिटेट लॉस हो जाए या उनकी हंटिंग की जा रही है, इस पर भी डिपेंड करता है कि उनकी जो फूड है वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में अवेलेबल है कि नहीं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इनका मेन फूड है वो रैबिट है, और रैबिट की अगर पॉपुलेशन डिक्लाइन होगी तो Iberian lyrnx की भी पॉपुलेशन डिक्लाइन होगी। तो ये आप एज ए कंसेप्ट भी याद रखें। तो ये रहा आज का lecture. Lecture होप कि आपको lecture पसंद आ रहा हो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपने वैल्यूएबल कमेंट जो है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें।